यह यहां से उक्के परकेमा करते हैं और आप देख सकते हैं बापरे कितना डेंजर है यह देख लोगा यह हमने बहुत देखे हैं कलम चौमासी गए थे महां भी काफी थे रेप्टाइल्स बहुत हैं इस त्वेली में कॉंट्रास्ट के लिए पर दिखानों हाथ के साइज से देखिए कितना बड़ा है जो सामने आप देख रहे हैं यह है उक्खी मिट हमने भी कि मार्किट को क्रॉस किया है और मैं आपको एक नजारा दिखाने वाला हूँ लुक अट ब्यूटी मैं थोड़ा कन्फ्यूजन में हूँ आइ थिंग या तो यह नंदा देवी प्रवत है या फिर तरिशूल परवत है और मुझे इतना पता है कहा यहां पे नंदा देवी और त्रिशूल दोनों प्रवत है और साथ में एक बर इस गलेशर वैली को देखिए आजसम और पर आसर राइट में, ओह, है ना ब्यूटिफूल सोचिए आप आप खड़े हों, बरब के अंदर, या बात है चोप्टा रोड के अपर आपको काफी स्टे और रेस्टोरेंट वगरा मिल जाएंगे, खाने पिने की लुकाने बहुत आएं यहां पर तो बस उसोफ रोड के पैच के अंदर नहीं है, बाकी आप आप रुक भी सकते हैं, ब्रेक पास लंच डिनर भी कर सकते हैं, बनब यह थोड़ा फ्रूटफुल सा एरिया है ट्रेक की शुरुवात कर दिया, ट्रेक की शुरुवात में पोडियां हैं, और हम हैं भी राउन लेक में, एक अपडेट में आपको बता देता हूं, कि गूगल के इसाब से जो राउन लेक है, वो तो है काफी पिछे, आपको सड़क के उपर एक जड़ने के पास कह देगा है राउन लेक है, बाकी वो है नहीं, वहाँ से लग बग पाँच किलो मेटर, छे किलो मेटर आगे है, सेकंड, उखी मठ के अंदर कोई पेट्रोल पंप नहीं है, हम आल्मोस्ट एक गंटा पहले होते हैं, अभी दस बज रहे हैं, तो हुआ किया कि उखी मठ में मैं पेट् है राउन लेक चलिये जुआ डैर सारी पोड्य आए शानार नजारे और फिर अंदर सारी पोड्य जो फस्सटोपे जाता है निचे राउलेक से तो आपको पहला गाउं आएगा राउ करके निचे राउ लेक हैं और यह राउंवे, तो यहां से माईन विल्स बता रहे है कि लगवग 235 किलो मिटर बता रहे है कोई चार किलो मिटर बता रहे है आपको चाएद 1 2 में रास्ते में जहां ही चाकरी कि महा पी लेंगे तो चलिए टाइम नहीं ज्यादा लगाते कॉंटिन्यू करते हैं आपको गाउं का नजारा दिखा देता हूं सुंतर है राउं गाउं के बीचो बीच एक ही ऐसा प्रांगन सा है और यहां पर एक पॉइंट मनालो ऐसा बनाया हुआ है जहां से दूर दूर तो को बहुत चांदार नजारा देखने को मिलता है ब्यूटिफुल ऐसा लग रहा है डोनी उड़ता जा रहा है वाव अर यह रहे सरगारोहिनी जो देख रहे हैं आप ट्रेक वहां से माय थे भी अचा दान यहीं पर लगाते है आप अचा इस तुकाने की लिए ना नहीं वैचे फसल यही होती है दान की तो दान के लिए तो खड़ा पानी चीए इसको जूरत नहीं होती पानी ख़़ा कर रख इसमें अच्छा वेसे सुक्सी में लगाते है यहां कि सुटा टाल की पूलते ंरेम है अच्छा यहां कुछन एप दाल का लाइफ पथरी के लिए पहुत आरी होती है कॉन पर नाम होता है को फीजूत बोला गोथ भी अपने एकूतर यह अरे यह बक्री को इसमें कर खाख वाया है कि हृ कं जा जा बाग जाती है ना ना रेंदो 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 बाग जाएके नी बागति तो ता लो पखे झा जाए यह अधा लो गाहों का व्यूँ आए चोटा बच्चा आ रहा एक वह चोटे बच्चे वह बच्ची पैदल चला कर भई हमारी तरह यह देखियो साथ साथ गोदी भी अर साथ साथ मोबैल देखियो ता रखा हुए है पैसे पकट रखा है वाह ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल यह इसे साथ से तो पहीं मेमरी काट जीएंगे मरका ऐसे देखिये चोटे-चोटे फिल्ड बनाए में यहां पर किसानों ने कितनी चोटी सी क्या रही है हाडली होगी बीस बाएदस फुट की इसी के अंदर तसल लगा जेते है थोड़ी-थोडी जो उनका काम चल जाए परिवा क्लिमेटर आगे होंगे पक्का और ट्रैक वे बहुत मजा रहा है मिलब स्टीप है मैं ऐसा नहीं कहूंगा के आसान है मोडरेट है बट आवाज सुन रहे हैं आप कहां मिलता है मैदानों में हाँ हाँ हम तो आते भई नेचर को महसूस करने है इसलिए चैनल का नाम भी नेचर और एडवेंचर रखा था और ऐसी ओफबीट सी जगहें मैं डूनता रहता हूं और आपकर शेयर करता रहता हूं वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक शे में शेयर कर देना नजारा यह रहा हूं जाय का इनकलाइन देख लिए यह उपर जाएगा भी हम एक पार्ट पे तो शायद पहुंचके हैं अब पर नहीं आगे कितना रहता है तो चलते जा रहे हैं जनरल आइडिया देने के लिए आपको दिखा रहा हूं यह देखिए रस कितना स्टीप है और वहां जो आपको छुटा से दिख रहने दी वड़ा पोर्शन यहां को हमारी गाड़ी खड़ी है इस उपर आपको दिखाए देरा शड़ सा यह बतारे आलमोस्ट मीड़ पॉइंट यह मीड़ पॉइंट से थोड़ा सा आगे का है यहां पर हम बैठें यहां से दिखता है काल चिला का फर्स्ट व्यू वेपाइंट लेक देख लीजिए पिछे जए होटल या बिल्डिंग सी है कहां से दिखता है प्रदीब जी अच्छा उदर कहीं आना पड़े रहा है उपर दंडा दिख रहा है ना ओपर देख लोग वाइट वाइट वाइ अच्छा मंदिर है यह जालिए यह यह काफी कठी करते हैं कई बार हम ना पाड़ पे जाते तो इकठा करते इनको जब पकावार इतना उख वो पकावार रहते ना इसके बीज निकलते है अंदर अच्छा तो खाते दें बच पना बहुत सारे अच्छा एपका के अच्छा इसके ठीक उपर यह गरिया गाउं यही से रास्ता जाता उपर अच्छा जंजलो के और यह लाश्ट ऊपर दिख रहा है ना हाई सब से टॉप में वह पे देवरिया ताल उसके पीछे सारी गाउं पे था अभी अमें आपे कुछ लोकल मिले थे गाउं से तो वह सुबह जाएगा यह देखिए आपको शिला मिलेंगी यहां पर और वो उपर देखिए यह है काली शिला का आपका दूसरी बार दिखा रहा हूं जो दर्शन ओ यह तो मैं देखी नहीं रहा था यह तो पैन किया मैंने कैमरा तो दिखाई दे दिया देखिए कितना ब्यूटिफल व वाओ देखिए तने पतले पतले रास्ते हैं कई जंगता अब इदर है गैरी खाई मैं आपको व्यू दिखाने वाला हूं ओ जैसे-जैसे माइट पर जाते जा रहे हैं व्यूटिफल से और ब्यूटिफल से और ब्यूटिफल होते जा रहे हैं ब्रिल्यांट आज मोसम भी साफ है और देखे क्लाउट्स देखिए गए शानदार नजा रहा है टेवीश बहुत हिम्मत कर रहा है वेरी गुट वन मैन आर्मी याई ओ वन मैन आर्मी यह पेड़ कुछ अलग सा ही है ब्यूटिफल ब्यूट क्या शांदार क्रेचर है यहां बहुत देखे हैं कलम चौमासी गए थे महां पीब काफी थे रेप्टाइल्स बहुत हैं इस त्वेली में यहां से अल्मोस्ट टू सेवंटी डिगरी व्यू आ रहा है मैं आपको दिखा जाओं जैसे से आइट पे जाते जा रहे हैं वैसे तो अफकॉस नैचरल सी बात है तो दूर दूर का दिखाई दे गई आप कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपको ये व्यूज कैसे दिखाई दे रहे हैं और आपको ये वीडियो देखके कैसा फील आया अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप मेरे साथ ही ट्रैक कर रहे हैं तो समझे ये वीडियो मेरा बनाना कामियाब हो गया अगर पंद्रह बीस मिनिट का ट्रैक अभी बाकी हमारा और अगर स्टीपनेस देखिए ये तो अगर सिदा होता है अब देखिए आपको एक अंदाजा मिल जाएगा इत्मा बड़ा कीड़ा मैंने आपको अपनी लाइफ में देखा लोकल बाशामी से गोएबाडा बोलते हैं ये कॉंट्रास्ट के लिए आपको दिखानों हाथ के साइज से देखिए कित्मा बड़ा आएगा अनबलीवेबल ये बात तो हाइनल है कि जब काली शिला अल्मॉस्ट आपके हाफ यूलिमेटर है जाएगी तो जो स्लोप है जो इनकलाइन है वो काफ स्टीप हो जता है बस आपने वहां पर ही मतनियार नहीं आपने सिर्वे सोचना है बस चलना है चलना एक बेंड दो बेंड जो भी आपका प्रिंसिपल हो जो कि आप फॉलो कर सकते हैं इजी के हिसाब से वैसाब करिए तो जाएंगे तो फ्रेंट्स फर्स्ट व्यू हो गया है हमारे काली शिला मंदिर के वह आपने जो देख रहे हैं यह मंदिर है काली शिला का और अभी लास्ट के स्ट्रेच में सच बद बताऊं तो अभी यह पहले कह रहा था पापा बस कहीं बैठ जाते हैं तो कुल मिला के बात ही है कि आखरी का जो स्ट्रेच है यह आपको टफ लगेगा बस हिमत मता रहेगा एंट्री गेट जी हमने एंट्री कर ली है और यह है मंदिर परिसर इसके पीछे है शिला अभी हम चलेंगे हुआ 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 है हुआ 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 ह कि अपली देलें कि वर के दो बिटेड़े ताहिए भाई प्याएट गुर्ण जा टाहिए जान। कि अपली वह एंग, कि अपली करने आगो कि अपली और बनार से टूसे हुआियों हुआए ऑहाँ प्जिए गड़ाई लाई बाई पर बाई भाई है पूजा पहले करेंगे मा के दर्शन और फिर देखते हैं आगे की जरनी के बारे में आपको जो भी होगा अपडेट करता है यह है जी काली शिला दर्शन कर लिए आप हम नीचे जा रहे हैं पूजा करने के लिए यह माता का सिला है सरन मेरे पास दे रखाया और यह मैं आप लोगों को दिखा देता हूं यह देखिए दोस्तों इस तरफ जो है सिला बहुत ही डेंजर इस तरफ का जो एरिया बहुत ही ब्यूटिफुल जो है सीन आप देख सकते हैं चारो तरफ का जो नजारा है यह आपके केदार बहली पड़ती है इस तरफ केदानात के लिए रास्ता होके जाता है और यह सिला है माता का बगवती मा काली सिला यह नहां से परक्यमा करते हैं और आप देख सकते हैं बापरे कितना डेंजर है यह देख लो आप यह बहुत ही घूपसूरत नजारा है यह समूची गाटी दिखती है मतमिश्वर गाटी केदार गाटी देख लो यह सिला में दिखा रहा हूं आप लोगों को यह रास्ता है परक्यमा के लिए यह बड़ा खत्रनाक है और रिस्की भी है थोड़ा मेरे नाम याद रखना दोश्तों मेरा नाम परदी प्रावत है मैं इधर ही रहों लेकर रहने वाला हूं तो सरको में नीची मिला अपने गाओं में काली सिला का असली नजा रहा है यह दिख लिए दोस्तों बापरे बड़ा डेंजर एरिया तो दूर तक दिखता है काफी दूर दूर जो नीचे आपका अगस्त मुनी हो गया इवन स्रीनगर एरिया कुछ हद तक स्रीनगर भी दिख जाता है तो जो लोग के दानाथ गयोंगे गुप्त कासी देख सकते हैं गुप्त कासी आगे आपका इनारन कोटी हो गया इधर यह आपका आगे फाटा बगहरा पड़ते और यहीं से के दानाथ के लिए दर्शन करते हैं हमने करे एए देरे माता साथा तब मालम देदा सुख दे रा ऐसे तेरे जोगल चरण सब के दुखारे हमने अपनी काली शिलावा का पहुंचने का सपना पुरा कर लिया और उसका क्रेडिट जाता है परदीब जी को अगर यह नहीं होते तो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता यहां तक पहुंचना तो मैं तहे दिल से इनका शुक्रिया दा करता हूँ कि इन्हों ने हमारी इतनी सायता करी तो उमीद करता हूँ आपको व्लोग अच्छा लग रहा होगा और अगर अच्छा लगा हो तो फ्रेंड सिर्कल के अंदर शेयर कर देना लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना तो यह था काली शिला का हमारा व्लोग मिलते हैं आप से ए stay safe, stay healthy, stay tuned, goodbye.